नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। वरीय IAS अधिकारी kk Pathak का वह गाली वाला वीडियो तो आपने सुना ही होगा, जिसमें वे अधिकारियों को एक बैठक के दौरान गाली दे रहे हैं, bihar को लेकर के गाली दे रहे हैं। और इन सब प्रकरण के बाद जब उनकी चारों तरफ से निंदा हुई तो kk Pathak ने एक लाइन में कह दिया कि उन्होंने जो उस बैठक के दौरान गाली दी थी उसके लिए खेद प्रकट करते हैं। kk Pathak के खिलाफ शिकायत दर्ज हुई, लेकिन उस पर कुछ भी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई जैसी बात नहीं हुई है और पूरा मामला केवल उनके खेद प्रकट करने मात्र से रफा दफा हो गया है। लेकिन अब एक नया प्रकरण सामने आया है, यानी कि kk Pathak जिस बैठक में गाली दे रहे थे, अधिकारियों को गाली दे रहे थे, बिहारियों को गाली दे रहे थे, उस वीडियो को वायरल करने वाले अधिकारियों के खिलाफ अब जांच होगी। जी हां, kk Pathak के गाली प्रकरण में kk Pathak के खिलाफ भले ही कोई सख्त कार्रवाई नहीं हुई हो, लेकिन kk Pathak के गाली देते हुए वीडियो को वायरल किसने किया और किसने इस प्रकार की अनुशासनहीनता की है, उस अधिकारी के खिलाफ अब जांच की होगी और उस के खिलाफ जांच के बाद संभव है कि आवश्यक विधि सम्मत कार्रवाई की जाए। दरअसल bihar के गालीबाज IAS अधिकारी kk Pathak का एक वीडियो वायरल हुआ था। एक बैठक के दौरान वे बिहारी और जो तमाम वहां पर बैठे हुए अधिकारी थे उन्हें गाली दे रहे थे और इसी मामले में अब बिपार्ड की ओर से एक शिकायत दर्ज की आई गई है। यह शिकायत आर्थिक अपराध इकाई यानी कि eou में दर्ज कराई गई है। इस शिकायत में कहा गया है कि इस तरह से किसी वरीय अधिकारी की बैठक में चोरी छिपे रिकॉर्डिंग करना ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का उल्लंघन है और साथ ही ऐसा करने वाले पदाधिकारी की पहचान कर कार्रवाई की जानी चाहिए, क्योंकि यह अनुशासनहीनता है। यानी कि जिस किसी ने भी kk Pathak का गाली देते हुए वीडियो वायरल किया था वह अनुशासनहीनता है, भले ही kk Pathak का गाली देना अनुशासन की श्रेणी में आता हो या ना आता हो, यह तो अलग विषय है। यानी कि kk Pathak का बिहारियों को लेकर गाली देना, अधिकारियों को बैठक में गाली देना, इसे लेकर के कोई उस प्रकार की जो विभागीय कार्रवाई तो देखने को नहीं मिली है, लेकिन जिस किसी अधिकारी ने उनका वह वीडियो वायरल किया था उसके खिलाफ अब जांच की तैयारी की जा रही है। दरअसल bihar के गालीबाज IAS KK Pathak के विवाद में अब बिपार्ड गया के संकाय आर्य गौतम ने आर्थिक अपराध इकाई में एक शिकायत दर्ज कराई है और इस शिकायत में कहा गया है कि कुछ दिनों पहले वायरल वीडियो को लेकर, जिसमें बिपार्ड कैड के महानिदेशक सह उत्पाद एवं मद्य निषेध के अपर मुख्य सचिव kk Pathak के पदाधिकारियों संग अभद्र व्यवहार करने की बात सामने आई थी, उसमें अब eou इस वीडियो वायरल की जांच करे।
इस शिकायत में कहा गया है कि इस तरीके से किसी वरीय पदाधिकारी की बैठक में चोरी छिपे रिकॉर्डिंग करना ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का उल्लंघन है। साथ ही ऐसा करने वाले पदाधिकारी की पहचान कर कार्रवाई की जाए। ईओयू ने इस मामले में डीएसपी रैंक के पदाधिकारी को जांच का जिम्मा सौंपा है, यानी कि डीएसपी रैंक के पदाधिकारी उस वायरल वीडियो की जांच करेंगे। शिकायत में यह भी कहा गया है कि नोटिस करके ईओयू ने सभी सबूत एक साथ जुटाए ताकि इस स्थिति को स्पष्ट किया जाए कि वह कौन शख्स था जिसने बैठक में चोरी छिपे पूरी की पूरी रिकॉर्डिंग की और रिकॉर्डिंग को उसके बाद इस तरीके से वायरल किया, क्योंकि यह अनुशासनहीनता है। तो अब देखना होगा कि kk pathak का वायरल किस अधिकारी ने वायरल किया था, किसने उनके गाली देने वाले पूरे प्रकरण को वीडियो रिकॉर्ड करके सबके सामने उनकी उस स्थिति को सार्वजनिक किया था, जिससे kk pathak का एक वह चेहरा उजागर हुआ था जिसमें वे अपने जो जूनियर अधिकारी हैं उन्हें गाली दे रहे थे। तो kk pathak पर भले कोई उस प्रकार की कार्रवाई नहीं हुई हो, जैसी मांग अक्सर जो तमाम अधिकारी हैं वो, इसके अलावा सोशल मीडिया पर जो बिहारी लोग हैं वो कर रहे थे, लेकिन गालीबाज आईएएस अधिकारी के वीडियो को वायरल करने वाले के खिलाफ कार्रवाई की तलवार लटक रही है और ईओयू को अब देखना है कि इसमें किस प्रकार की जांच के बाद किस व्यक्ति को सामने लाया जाता है, जिसे अब जांच के तहत उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी।